आप सब लोग जानते ही हैं, बहुत लंबे समय से पंजाब की राजनीती और देश की राजनीती में आदरिने जाकर जी सक्रिया रहे हैं, पंजाब विदान सभा में विपक्ष के नेता रहे हैं, पी सी सी के प्रेजडेंट रहे हैं, और सांसद के रूप में भी आपने काफी आपका स्वागत करते हैं और किस अफसर पर मैं पार्टी के राश्टे द्यक्ष आधन ये जी पी नड़ा जी से अग्रे करता हूं कि जाखड जी को बारते जन्ता पार्टी की सिरस्ता की परची और उनका पार्टी भी स्वागत करें झाल झाल जाखर जी का विश्व की सबसे बड़ी पार्टी विश्वाकत है और इस अफसर पर मैं पार्टी के राष्टे देख्ष आदने नड़ा जी से आग रहा करूंगा कि वे जाखर जी का पार्टी में स्वागत करें करोणों कारे करता हूं कि और से उनका भारतिय जनता पार्टी में स्वागत करता हूं अभिनंदन करता हूं यह हम सब के लिए खुशी का विश्व है कि सुनीर जाकर जी जो एक अनुभवी नेता और जिनोंने लगभग सारतीन दशक राजनीती में एक अपना स्थान बनाया है ऐसे व्यक्तित्व भारतिय जनता पार्टी में शामिल हुए हैं आप ने कई जिम्मेवारिया निभाई हैं प्रदेश के कॉंग्रिस के एक समय अध्यक्ष भी रहे एलोपी भी रहे लोकसभा में भी रहे विधान सभा में लंबे अर्शे तक रहे और एक अपनी खास छवी पार्टी से अलग हट करके आपने स्थापित की और किसानों के न आप ने कई जिम्मेवारियों पर काम किया है आज मैंने आप सबसे पहले भी कहा था कि पंजाब में राष्ट्रबादी ताकतों का जो प्रथम स्थान है वो भारतिय जन्ता पार्टी ले रही है और इसलिए आवश्यक होता है कि राष्ट्रबादी विचार रखने वाले बढ़े साथ जूडे और मजबूती प्रणान करे पंजाब इस अबार से more than 550 kilometers border is along with Pakistan there are issues related to drugs there are issues related to terrorism there are issues where it is it the the endeavor from the Pakistan side is to make it a gateway for all activities which is going on which तो ऐसे में राष्ट्रवादी ताकतों का मजबूत होना पंजाब में आज की आवशकता है और आज पंजाब में भारतिये जनता पार्टी ओपोजिशन की आवाज बन करके आ रहे हैं और इसलिए मैंने उसमें भी कहा था कि बहुत लोग कॉंग्रस से और अकाली दल से भी ज राष्ट्रवादी ताकतों के साथ जुड़ना चाहते हैं वो भारतिये जनता पार्टी के साथ आना चाहते हैं इस कड़ी में मैंने पहले कहा कि एक अपनी छवी रखने वाले ऐसे सुनिल जाकर जी ने आज भारतिये जनता पार्टी की सदस्ता ली है और मुझे पूरा वि अंभव का हमसद उपियोग करेंगे और पायटी मजबूत होगी पंजाब को मजबूत करने के लिए पंजाब को मजबूती प्रदान करने के लिए और उषमे पर शुनील जाकर जी का विशेश योगदान रहने वाला यह मैं पुना आपका अभिनन दन करता हूं स्वागत करता हूँ और मैं निवेदन भी करूँगा सुनील जी से कि आप जरूर कुछ अपने उद्गार कहें और बहुत बहुत धन्यवाद आधरनिये बीजेपी के अध्याक्ष नड़ा साथ जो आपने मुझे से व्यक्ति को माननी है परदान मंतरी रिरेंदर मोदी जी माननी है देश के ग्रह मंतरी अमिश्या जी उनके साथ उनकी सहमती से मुझे से व्यक्ति को आज अपनी पार्टी में शामिल होने का ये मौका दिया मैं अबारियों मंच पे जो मवजूद हमारे प्रबारियानिल बालूनी जी हैं मैं अबारियों खास तौर पे पुर्वेश्वर्मा जी का जो खास तौर पे इस बौके पे यहां पहुंचे हैं मैं आबारी हूँ अर्विंद खना जी का मैं आबारी हूँ मनंजिंदर सिंग सरसा जी का मैं आबारी हूँ परमेंदर जी का कि आप सब के सहयोग से आज इस बीज़ेपी के मंच पे नड़ा साब की आजरी में बीज़ेपी में सामिल होने का मौका आपने दिया धन्यवाद नड़ा साब आप सभी ये कोई कोई असान काम नहीं होता पचास साल का समंद मेरा कॉंग्रेस से है हमारी तीन पीडियां कॉंग्रेस पार्टी में सन 1972 से लेके आज 2022 तक हमने पार्टी को अपना परिवार समझ के अच्छे बुरे समय में साथ रहे हैं और एक चीज जो मैं समझता हूँ जिसकी वज़े से जिस आत्मियता से और जिस खुले दिल से बीजे पी के शीर सनेतरितव ने और नड़ा साथ ने आज मिलने को मौका दिया उसका सबसे बड़ा कारण था कि सुनील जाखड ने राजनिती को निजी स्वार्थ के लिए इस्तेमाल नहीं किया सुनील जाखड ने कभी तोड़ने का काम नहीं किया हमने सभी हमेशा कोशिश की है शायद सफलता ना मिलियो जोड़ने का काम की है और मैं एक ऐसे सूबे से समन्द रखता हूँ एक ऐसे प्रांथ से आता हूँ जो गुरुवों संतों पीर पगंबरों की दर्ती मानी जाती है अगर राष्ट्रियता की बात जैसे नड़ा साब ने बार बार जिस बात को इंफिसाइज की है आज अगर जहां देश की जरूरत राष्ट्रियता की बावना की है वहां अगर राष्ट्रियता कहीं से चलू होती है जिसे कहते है और श्परूंग पेसिक जेनेसिस राष्ट Χुर्ण प्रियता वो त्वी पैदा होती है जो समाज में राष्ट हीयता की बावनओ एक जुटता की बावनओ पंजाब का अमूल मंत्री यह राय गुरू साहब ने गुरू नानक देव जी ने सर्वसांजी वालता की बात कब की थी आज भी उस पर पहरा देने के लिए पंजाबी उसी तरह तत पर खड़ें अगर सुनील जाखर ने आज एक परिवार से पचास साल का रिष्टा तोड़ने की नौबत आई तो कोई आधार बूत बातें थी किसी कोई व्यक्तिकत जगड़ा नहीं था जगड़ा पंजाब की जो बाईचारा है बाईचारिक सांज है जिसको की टेर्रिज्म एक एक फोर सेवन की गोड़िया नहीं तोड़ पाई जहां आपसी बाईचारे में चाहे वो सिख हों चाहे हिंदू हों उनके अंदर किसी किसम का कोई द्वेस्ट की भावना पैदा नहीं हुई 25 20,000 से ज्यादा पंजाबियों ने कुर्बानी दी पर आप भी कवाएं साब पडोसी दे आपका तो पडोसी सुबह है आप तो जब माचल से चलते हैं पंजाब के बीच में सोके जाते हैं कभी भी कोई फरक नहीं है किसी किसम का कोई किसी सोच ही नहीं आई और उसी से नाता तोड़के दूसरी जगह जब आया हूँ यहां पे उसका कारण यह था कि सुनील की आवास सुनील को इस बात के लिए कटगरे में खड़ा किया गया कि उसने इस बात का विरोध किया कि आप पंजाब को जाती पाती धरम के नाम पे नहीं तोड़ सकते पंजाब को आप परसंटेज में नहीं दे सकते हैं कि यह अमुक जो धरम है, अमुक जाती है, अमुक समुदाए है, उसकी परसंटेज कितनी है, 30 परसंट है, 40 परसंट है, 15 परसंट है, मैं समझता हूँ, पंजाब एक सुबा है जिसने देश के लिए, टेंपलेट has established a template for the country, every single citizen has the same right as anybody else, सबको बराबरी का, there is no second class citizen in Punjab, और इस बावना को लेके, पंजाब अगर नहीं परसुबा रहा है, चाहे वो, हमने देश की सिमाओं पे लड़ाई लड़ी है, चाहे देश के विकास में, हर सुबे परांत में, पंजाब ने अपना नाम कमाया है, कुछ लोग बात करेंग क्योंकि, क्योंकि हुआ क्या, कोई एक व्यक्ति की बात नहीए कि एक व्यक्ति ने बोल दیا और समंद तूट गया, वो कहना चिआ रही है इस तरए नहीं तूटा करती ये कुशीशा नहीं है जो पचाच साल का सम movement है, कुशीशा नहीं है कि पहले हम इनसान हैं, हमने रिष्टों को निवाया है असूलों की तरह, पर जब असूल ही तूट जाएं, जल से सुखे, जम अपने सिद्दान से हट जाएं अपनी आइडियोलोजी से यट जाएं तो मैं समझताउ हूँ इसी राइट टाइम ठाइब रिजिंक। उसको सारा सोचना पड़ता है कि हम जा किस तरफ रहें अज किस तरफ बड 열심히 हैं। तो उसको लेके मैं समझता हूं कि यह निर्ना लिया गया और क्यों निर्ना लिया गया बीजेपी के पास में, क्यों बीजेपी के आपके यहाज मंच पे बैठाओं। सब तरह तरहें की अटकले लगाई जा रही थी सुनील को लेकर कियास लगाए जा रहे थे क्यों बड़ा सबाविक था जिस दिन से नड़ा साहब आपने देखा कि मैंने गुड़ बाई बोला मेरी तरफ से गुड़ बाई 11 तरीक को जिस दिन मैंने देख लिया कि आवाज के पर पबंदी लगाने के लिए नोटिस जारे किये जा रहे हैं तो आवाज नहीं रोकी जा सकती सुनील को आप पद से अटा सकते हो किसी से दूर कर सकते हो सुनील की आवाज गिर भी नहीं रखी जा सकती आवाज राश्ट रिता के लिए उठेगी परंतों क्या कारण लिए नहीं कमत दोटे बार मुझे हमिला सरसा जी पर उसके बाद पर भार मेरी मुलाकाट रही माननिये परदार्नमंतरी से जब वो पंजाब आए करतारपूर कोरिडर एक बहुत लंबे समय कि मांग बलूनी जी जो सारे सिक्ष समुदाए की नहीं पूरे पंजाबियों की जो भी विक्ति पंजाब से प्रवेश्टी चुड़ा वे सबका था कि हमें करतारपूर से जाके हमें अपनी बात शर्दा नमन करने का उसकी संबाल का उस हमारे गुरुगर का हमें को मौका मिले उस समय यह सुबागय था कि मुझे वहां पर प्रदान मंतरी जी के पास बैठके गुरुगा लंगर शकने का मौका मिला उनसे बात करने का मौका मिला उनके बावनाएं समझी वो तो एक मुलाका थी ए परुंतु मेरा हमेशा ये बावना रही है कि पंजाब कुर्बानियां बहुत दी हैं, टेर्रिज्म के अंदर कुर्बानियां दी है, देश की रख्शा के लिए, जब भी मौका पड़ा है, चाहे जब से धाड़वी पंजाब आने लगे हैं, चाहे उसके बाद पाकिस्तान हो चाहे नहों हर सूप पंजाबियों नो कुर्बानियां दी हैं और उस कुर्बानियों को चलते मेरे एक मानना था हमेशा ही कि भी मौका लगा तो प्रयास करेंगे कि पंजाब को एक स्पेशल स्टेट का स्टेटस दिया जाए नटा साथ कागजों में तो भी फॉर्मली नहीं दिया गया कॉंसीचूशनली तो नहीं दिया गया बहुत सी मजबूरी हैं सरकारों भी वक्त की मजबूरी आँ होती हैं परना तो मेरा मानना है कि वेवारिक तोर पे मानिया परदान मंतरी ने पंजाब को स्पेशल स्टेटस दे दिया और उसका जीता जागता सबूत है जब मानिय प्रदान मंतरी ने लाल किले पे हिंद की चादर गुरु तेग बाहदर जी का चार सुमा प्रकाश दिवस मनाया तो मैं समझता हूं कि उनके जो सबसे ज़्यादा कटर विरोधी थे उन्होंना भी अपने दिल में सुविकार किया कि वो पंजाब की नबस समझ गए पंजाब की जो बावना है कि पंजाबी मिलजुल के मानस की जातसबह एको पहचानवे कहां कश्मीर के पंडितों को लेके चाहे आज तक संगर्स चल रहा है कब गुरु साहब ने यहां पर इन मुगलों के पास आके अपनी कुरुबानी दी थी और मैं समझता हूँ उस बावना को नमन है उस बावना को जितना भी कहें चाहे बहुत से मानिय परदान मंतरी ने अपने कार्यकाल के दौरान बहुत से इसे काम की हैं पर एक पंजाबी के तोर पे मैं शायद किसी को अच्छा ना लगे मैं समझता हूँ ये जो उनका एक कदम था ये एक इस लेंड मार्क इसने अपने आप लोगों की बावनाएं लोगों की आज बावनाएं उनके साथ जुड़ी है और मैं समझता हूँ कि आज मेरा ये सोबाग्या है कि पंजाबी ओने के नाते और गुरु साब की उस दर्ती से आते हुए जैसे गुरु नानक देव जी के बारे में अलामा अकबाल ने कहा था कि फिर उठी सदा आखरी एक तोहीद की पंजाब से मर्दे का मिलने जगाया हिंद को एक फिर खाव से आज मैं समझता हूँ फिर वही बावना पंजाब से लेके यहां पे उस बावना उस अलग की उस जोती की एक उसको लेके मैं आज BJP में आया हूँ और मैं समझता हूँ कि आप लोगों के सहयोग आपके मार्क दर्शन मानिये प्रदान मंतरी हमेश्याज जी के मार्क दर्शन में अगर मैं रती बरवी देश में और पंजाब के लिए उस अखंडता को कायम रखने में कामयाब होता हू तो मेरा जीवन सार्थक मैं मानूगा आपका बहुत बहुत धन्यवाद जयाहिन जयाहिन साथ इस कारेकरम में शामिल होने के लिए अरदनिय राश्ट अद्यर जी का बहुत बहुत धन्यवाद और मीडिया के सभी साथी बहुत कम समय में आप सब लोग आए आप सब का बोड़ निवान.